Shoaib akhtar Indian cricket में और इंडियन टीम में बहुत इंटरेस्ट रखते हैं, बहुत फॉलो करते हैं shoaib akhtar और साथ ही साथ इंडियन प्लेयर्स की भी तारीफ करते रहते हैं और क्रिटिसाइज भी time to time Shoaib Akhtar करते रहते हैं। और हमने बहुत बार shoaib akhtar को प्लेयर्स के लिए स्टैंड लेते हुए भी देखा है। ऐसे में वर्ल्ड कप 2023 बहुत नज़दीकी से फॉलो कर रहे थे shoaib akhtar, जहां पे इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का फाइनल्स का मैच हुआ था और इंडिया हार गई थी, ऑस्ट्रेलिया छीन के ले गई थी उनसे वर्ल्ड कप 2023 का टाइटल। लेकिन इंडिया ने बहुत इंप्रेस करा है ओवरऑल इस वर्ल्ड कप में, क्योंकि फाइनल से पहले टीम इंडिया अनबीटन थी, मतलब कोई भी टीम इंडिया को हरा नहीं पाई थी। और इस अच्छी Performance का एक बहुत बड़ा कारण है Rohit शर्मा। जी हाँ, कप्तानी तो कमाल की करी, लेकिन बल्लेबाजी से जो ताबड़तोड़ पिटाई करी है Rohit शर्मा ने बॉलर्स की, वो भी बहुत कमाल का। और इसी Performance के ऊपर shoaib akhtar ने Rohit शर्मा के ऊपर बहुत बड़ा बयान दिया है। जी हाँ, देखते हैं shoaib akhtar ने Rohit शर्मा के बारे में क्या कहा। Rohit शर्मा ने वास्तव में अच्छा खेला और टीम को अच्छे से लीड किया। वह वर्ल्ड कप जीतने के हकदार थे। मैं अभी भी सोच रहा हूं कि वह टाइटल क्यों नहीं जीत सके। उन्होंने पर्सनल माइलस्टोन के बारे में नहीं सोचा। I genuinely feel bad for him. In short कह सकते हैं कि सेल्फलेस पारियां रही हैं Rohit शर्मा के, जिस हिसाब से हर मोमेंट पर Rohit शर्मा ने टीम के बारे में सोचा, चाहे वो पावर प्ले में बढ़िया बल्लेबाजी की बात करें या ऑन पॉइंट कप्तानी की बात करें। Rohit शर्मा ने पावर प्ले में बढ़िया स्टार्ट दिलवाई है टीम इंडिया को, बहुत बार हमने लीग स्टेज में देखा है। ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते थे एंड वो क्लियर कर चुके थे कि मैं तो ऐसे ही खेलूंगा, चाहे सामने कोई भी बॉलर हो, कोई भी टीम हो। Rohit शर्मा का माइंडसेट हमेशा अटैकिंग का रहता था। वहां पर राहुल द्रविड़ भी कह रहे थे कि हमारे लिए रिस्की हो सकता है, लेकिन ये Rohit शर्मा की स्किल्स है कि वो वहां से भी पुल ऑफ कर लेते हैं। बाकी आप अपना ओपिनियन इस बारे में बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए देखते रहिए Toofan Sports। Like share subscribe Toofan Sports.